नारियल का तेल स्वास्थ्य लाभों से भरा हुआ है, जो सभी प्रकार के बालों के लिए बेहद ही प्रभावी साबित हो सकता है। यह आपके बालों के रोम छिद्र में सीधे प्रवेश करता है और आपके बालों की समस्याओं को जड़ से ठीक करता है। बालों का झड़ना एक बुरे सपने जैसा है। ऐसे में बालों का झड़ना रोकने के उपाय करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। हेयर लॉस के लिए कोकोनट ऑयल काफ़ी फायदेमंद माना जाता है, लेकिन आप इसमें कुछ चीज़ों को मिलाकर इसे और भी अधिक शक्तिशाली हेयर ग्रोथ ऑयल बना सकते हैं। ये बालों को क्षति से बचा सकता है और आपके बालों को हमेशा हेल्दी और मजबूत रखता है। चलिए जानते हैं कि नारियल के तेल में क्या मिलाकर लगाने से बाल हमेशा मजबूत और हेल्दी रहते हैं। पहला है नारियल का तेल और कलौंजी के बीज। आपने कलौंजी के बीजों को कई लाभों के बारे में सुना होगा जो विटामिन ए, बी और सी से भरपूर होने के लिए जाने जाते हैं। वे मैग्नीशियम, जिंक, आयरन, पोटेशियम और आवश्यक फैटी एसिड जैसे पोषक तत्वों से भी भरपूर होते हैं। अब ये शक्तिशाली घटक है जो आपको एक हेल्दी ऑयल प्रदान करते हैं। अगर आप बालों की ग्रोथ या दो मुँहे बालों की समस्याओं से जूझ रहे हैं तो अपने बालों को कंडीशनिंग करने के लिए नारियल तेल और कलौंजी के बीजों की इस शक्तिशाली पेयर को आजमाएं। एक चम्मच कलौंजी के बीज को पीसकर नारियल के तेल की एक बोतल में मिला लें। उपयोग करने से पहले मिश्रण को दो से तीन दिनों तक रहने दें। इसके बाद आप थोड़ी मात्रा लें, इसे गर्म करें और मिश्रण से अपने सिर की मालिश करें। दूसरा है नारियल का तेल में गुड़हल का फूल मिलाकर। गुड़हल के फूलों से आपके बालों को कई गुना लाभ होता है। वे न केवल बालों की हेल्दी ग्रोथ को प्रेरित करते हैं, बल्कि ये बालों के झड़ने को भी रोकते हैं और बालों के सफ़ेद होने में देरी करते हैं। विटामिन ए और सी से भरपूर जब आप गुड़हल के फूलों को नारियल के तेल के साथ मिलाते हैं तो यह मिश्रण आपके दो मुँहे बालों से लड़ने और चमकदार बालों की ग्रोथ को प्रेरित करने में मदद करेगा। इसके लिए एक मुट्ठी गुड़हल के फूल लें और उन्हें ठंडे पानी से अच्छी तरह से धो लें और धूप में सूखने दें। एक बार सूख जाने पर नारियल का तेल गर्म करें और उसमें गुड़हल के फूल के पंखुड़ियाँ डालें। मिश्रण को धीमी आंच पर गर्म होने दें। एक बार हो जाने के बाद इसके ठंडा होने का इंतजार करें। अब तेल को छान कर एक बोतल में भर लें। इसे वैकल्पिक दिनों तक अपने स्कैल्प पर लगाएं और अपने बालों को धोने से कम से कम एक घंटे पहले इसे छोड़ दें ऐसे ही। इससे न केवल आपके बाल मजबूत बनेंगे बल्कि आपके बाल रीग्रोथ होंगे।